Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे बीएससी सेकंड ईयर बॉटनी का थर्ड सेमेस्टर है plant physiology एंड Biochemistry. दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा BSc second year plant physiology के नाम से। तो plant physiology के अंदर हम कवर कर रहे थे Photosynthesis के टॉपिक्स, और ये Photosynthesis का पार्ट 4 है जिसके अंदर आज हम कवर करेंगे C4 cycle. इससे पहले हम C3 cycle को कवर कर चुके हैं। तो C4 cycle को अगर आपको अच्छे से समझना है तो आप सबसे पहले C3 cycle को कवर कीजिए। अगर आपने C3 cycle को नहीं कवर किया है तो सबसे पहले आप C3 cycle को कवर कीजिए, देन आप C4 cycle को अच्छे से कवर कर सकेंगे। और Photosynthesis के जो नोट्स हैं वो मैंने एप्लीकेशन पर प्रोवाइड कर दिया है। अगर आपने अभी तक हमारा एप्लीकेशन Bio Book Tag के नाम से बना हुआ है, अगर आपने इसे ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर पर आपको सर्च करना है Bio Book Tag, हमारा एप्लीकेशन आ जाएगा सामने। आप उस पर क्लिक करेंगे, उसको इंस्टॉल करेंगे और वहां से आपको पीडीएफ के फॉर्म में नोट्स मिल जाएंगे। तो वहां से Photosynthesis के सभी नोट्स, हैंड रिटन नोट्स और अलग से जो पूरी बुक्स है plant physiology की वो भी आपको मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे Telegram चैनल का नेम है Bio Book Tag. यहाँ पर आपको बीएससी और एमएससी से रिलेटेड जो भी अपडेट्स मिलता है, जो भी नोटिफिकेशन मिलता है आपके यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, वो सब मैं वहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए Photosynthesis पार्ट 4। पार्ट 4 के अंदर हम कवर करेंगे C4 cycle. इसे हम Hatch slack pathway या हैचलैक साइकिल के नाम से भी जानते हैं और एग्जाम पेपर में साढ़े तीन नंबर, साढ़े सात नंबर या 5 नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आप C4 cycle को समझने के साथ साथ नोट्स भी बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यदि आप Photosynthesis के पूरे कंसेप्ट को अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप इसके लिए हमारी वीडियोस देख सकते हैं, Photosynthesis part 1, part 2, part 3, part 4, या इसके आगे Photosynthesis पर जितने भी मैं वीडियोस अपलोड करने वाला हूं उसको आप step by step sequence wise देखेंगे तो आपको Photosynthesis का पूरा कंसेप्ट भी समझ में आ जाएगा और साथ में आप नोट्स भी बना लेंगे। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं C4 cycle. तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप C3 cycle को कवर करें, क्योंकि C4 cycle जो होता है वो C3 cycle का ही एक मॉडिफिकेशन है जिस जो कि देखा जाता है C4 plant के अंदर। ऐसे प्लांट जिनमें C3 cycle रन करती है उसे हम C3 plant बोलते हैं, और मोस्टली जो प्लांट होते हैं उनमें C3 cycle ही रन करती है, और ऐसे प्लांट जिनमें C4 cycle रन करती है उसे हम C4 plant बोलते हैं। तो कई बार साढ़े तीन नंबर या 2 नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में ये डिफरेंस पूछा जाता है, what is the difference between C3 plant and C4 plant. तो यदि आप इन, आपने ये दोनों वीडियो देखा है, यदि आप C3 cycle आप कवर कर रहे हैं और C4 cycle आज इस वीडियो में कवर कर लेंगे तो आप कई सारे डिफरेंशिएशन बता सकते हैं। सो गाइज स्टार्ट करते हैं C4 cycle, और इससे पहले हमें थोड़ा सा हमें रिवाइज करना होगा C3 cycle, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि C4 cycle C3 cycle का ही एक मॉडिफिकेशन है। सो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट होते हैं इनकी लीफ की अगर आप लोअर सरफेस देखें लीफ का तो उसमें ज़्यादातर स्टोमेटा प्रेजेंट रहता है। ये मैं ट्रांसपीरेशन वाले टॉपिक में बता चुका हूँ, जहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करता है स्टोमेटा के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड लीफ के अंदर एंटर करेगा, फिर वो धीरे धीरे मीजोफिल सेल्स के अंदर एंटर करेगा। आई I mean mean, जो भी वहाँ पर सेल्स प्रेजेंट होगी, जनरली मीजोफिल सेल्स होती हैं, जहाँ पर वो एंटर करेगा। और मीजोफिल अगर किसी भी सेल्स के अंदर, प्लांट का कोई भी सेल्स हो, उसके अंदर काफ़ी सारे सेल ऑर्गन्स होंगे, ठीक है। उन सेल ऑर्गेनली में से एक क्लोरोप्लास्ट होता है और क्लोरोप्लास्ट को हमने दो भागों में डिवाइड किया हुआ है Photosynthesis के अंदर, एक स्ट्रोमा वाला पार्ट और एक ग्रेना वाला पार्ट। जो ग्रेना वाला पार्ट होता है, आई मीन थैलेकोइड के जो आपने स्टेक्स देखे, जो सिक्के के समान काफ़ी सारे, आई मीन एक के ऊपर एक सिक्का रख दो तो एक तरीके से वो पूरा ग्रेनम बना लेता है। तो वो थैलेकोइड की मेम्ब्रेन के अंदर लाइट रिएक्शन होती है और स्ट्रोमा वाला जो पार्ट होता है वहाँ पर डार्क रिएक्शन होता है। इतनी बात हम अभी तक अच्छी तरह से कवर कर लिया है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये डार्क रिएक्शन में एंटर करता है, क्योंकि इसे रिड्यूस होना है। ये, ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड का डार्क रिएक्शन के अंदर फिक्सेशन होता है, जिससे कि ये हमारा ग्लूकोज बनाता है। तो दोस्तों यदि इसे फिक्स होना होगा तो ये स्ट्रोमा वाले पार्ट में जाएगा, जहां पर इसको एक्सेप्ट करेगा आर यू बी पी। ये जो रुबिस्को एंजाइम होता है ये कार्बन डाइऑक्साइड को आर यू बी पी से बाइंड करके फिर उसके बाद जो रिजल्टेड कंपाउंड बनेगा उसका नाम है पीजीए, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, जो कि एक थ्री कार्बन कंपाउंड है। और ये जो आर यू बी पी होता है ये फाइव कार्बन कंपाउंड है। ये सब हमने सी थ्री साइकिल के अंदर अच्छे से डिस्कस कर लिया था। और फिर हमारी एक नॉर्मल C3 cycle run करती है, ठीक है। और फिर उसके बाद इस सी थ्री साइकिल जब ये रन करेगी फिर इसमें आर यू बी पी होगा, वो दोबारा से रीजनरेट हो जाता है और साथ में हमारा ग्लूकोज भी बन जाता है। तो ये था प्लांट के अंदर सी थ्री साइकिल। लेकिन अब ये जो C4 cycle है ये क्या है? तो मैंने आपको लास्ट में जाते जाते ये बताया था कि दोस्तों यदि प्लांट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तब तो सी थ्री साइकिल रन करेगी, लेकिन अगर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हुई तब यहाँ पर एक दूसरी साइकिल रन करती है जिसे हम बोलते हैं फोटो रेस्पिरेशन। और फोटो रेस्पिरेशन जिस प्लांट के अंदर होगा उसको दोहरा नुकसान होता है, एक डबल लॉस हो जाएगा, क्योंकि एक तो उसका एसिमिलेटरी पावर जो कि लाइट रिएक्शन के दौरान बना था, एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो बायोलॉजिकल एनर्जी करेंसी मानी जाती है, और साथ में जो रिड्यूस कोएंजाइम NADPH H plus जो होता है, मतलब हमारे जो एसिमिलेटरी पावर जो लाइट रिएक्शन बना था उसका भी नुकसान होगा, और दूसरी जो हम सी थ्री साइकिल रन करके जब हम ग्लूकोज को बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करके, वो भी नहीं बनेगा। तो इसलिए इस प्रोसेस से बचने के लिए, फोटो रेस्पिरेशन की इस प्रोसेस से बचने के लिए, इस साइकिल से बचने के लिए कई सारे प्लांट्स ने अपनी एनाटॉमी में थोड़ा डिफरेंस लेकर आए। और जनरली ये मोनोकोटिलेडन्स प्लांट है, जैसे फॉर एग्जांपल शुगर केन, जिन्होंने अपनी एनाटॉमी में, लीफ की एनाटॉमी में थोड़ा डिफरेंस लेकर आए और उस एनाटॉमी को हम बोलते हैं क्रेंज एनाटॉमी। ये कई बार दो नंबर में पूछा गया है, what is Kranz anatomy.
तो ये जो रुबिस्को एंजाइम है, इसमें हमने क्या देखा कि ये डुअल प्रॉपर्टी शो कर रहा है, डबल नेचर है इसका। ये कार्बन डाइऑक्साइड को भी आरयूबीपी के साथ बाइंड कर सकता है और ऑक्सीजन को भी आरयूबीपी के साथ बाइंड करेगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि ये किसको बाइंड कर सकता है, तो ये डिपेंड करता है कि किसकी रिलेटिव कंसंट्रेशन ज़्यादा है। अगर यहाँ पर सपोज ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो ये जो रुबिस्को एंजाइम है ये आरयूबीपी को ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर देगा, जिससे कि हमारा टू कार्बन कंपाउंड बनेगा जिसका नाम है फोस्फोग्लाइकोलेट। और फिर उसके बाद हमारी जो नॉर्मल फोटो रेस्पिरेशन की जो साइकिल है वो रन कर जाती है। इसमें एक तो सी थ्री साइकिल रन करेगा तो ग्लूकोज बनेगा, तो यहाँ पर ग्लूकोज भी नहीं बनता। दूसरा पॉइंट, यहाँ पर हमारे जो लाइट रिएक्शन में एसिमिलेटरी पावर बना था उसका भी लॉस हो जाएगा। तो इसलिए प्लांट को डबल नुकसान होता है। इस नुकसान से बचने के लिए कुछ प्लांट ने एनाटॉमी डेवलप की, जो कि मैंने आपको बताया। तो अभी आप इतनी बात अच्छी तरह से समझ गए कि नॉर्मल जो सी थ्री प्लांट होती है वो लगभग कई सारे प्लांट के अंदर सी थ्री साइकिल ही रन करती है, लेकिन कुछ ही प्लांट है जो इस तरह के एडेप्टेशन अपने अंदर लेकर आए। जैसे फॉर एग्जांपल ट्रांसपिरेशन के एक टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि कई सारे ऐसे प्लांट है, जैसे डेजर्ट में रहने वाले जो प्लांट होते हैं वो अपनी एनाटॉमी में ऐसा डिफरेंस लाते हैं जिससे कि ट्रांसपिरेशन में जो वाटर का लॉस हो रहा है वो बहुत ही कम हो। क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, ट्रांसपिरेशन प्लांट के अंदर एक नेसेसरी इविलनेस होता है, एक आवश्यक बुराई होती है। क्योंकि अगर ट्रांसपिरेशन ज़्यादा हो गया, एक्सेस में ट्रांसपिरेशन हो गया, तो ज़्यादा वाटर लॉस होने के कारण प्लांट की डेथ भी हो सकती है। अब खुद ही सोचो, डेजर्ट में रहने वाले प्लांट को एक तो वैसे ही पानी वहाँ पर मिलेगा नहीं, वहाँ पर चारों तरफ सूखे का एक माहौल है, ऊपर से अगर वो ट्रांसपिरेशन के द्वारा वाटर को लॉस करेंगे तो कैसे अपनी जीविका को चला पाएंगे, आई मीन उनके अंदर कैसे लाइफ बचेगी, वो डेथ हो जाएगी उनकी। तो उस चीज़ से बचने के लिए, एक्सेस लॉस ऑफ वाटर से बचने के लिए वो अपनी लीफ को स्पाइनी बना लेते हैं, फ्लैशी बना लेते हैं। इससे क्या होगा कि ट्रांसपिरेशन कम के द्वारा जो वाटर का लॉस होता है वो कम होगा। तो ठीक इसी प्रकार से इस फोटो रेस्पिरेशन से बचने के लिए कुछ मोनोकोटिलेडन्स प्लांट, हालांकि एक्सेप्शनली डाइकोट भी कुछ ऐसे प्लांट है जो कि इस तरह के एडेप्टेशन को जिनमें C C four cycle run करती है, तो कुछ प्लांट ने अपने अंदर थोड़ी एनाटॉमी में डिफ्रेंसिएशन लेकर आए। ठीक है, तो आइए देखते हैं। रुबिस्को के बारे में पता चल गया, थोड़ा सा और आपको इसके बारे में बता दूं कि ये, ये तो ठीक है डुअल नेचर को शो कर रहा है, लेकिन पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन या एंजाइम जो होता है वो रुबिस्को ही है। और इसका जो ना लास्ट में जो को सी ओ लिखा हुआ है, ये कार्बोक्सिलेशन भी करता है और ऑक्सीजनेशन भी करता, करता है। यदि आ, यदि ये सी ओ टू को आर यू बी पी से बाइंड करेगा तो कार्बोक्सिलेशन, यदि आप, यदि ये जो है आर यू बी पी को ऑक्सीजन से बाइंड करेगा तो इसे हम बोलते हैं ऑक्सीजनेशन। ठीक है, तो आर यू बी पी के बारे में भी कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में अगर आप एम सी क्यूज़ के माध्यम से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो कई बार पूछा जाता है। देखिए अब मैं आपको बता देता हूँ क्रेंज एनाटॉमी के बारे में, इससे क्या फ़ायदा होता है। हालांकि अभी ये C4 cycle को अच्छे से समझेंगे, डायग्राम बना करके इसको अच्छे से मैं आपको समझाने वाला हूँ, डोंट वरी. और नोट्स में आप Bio Book Tag एप्लीकेशन पर अप्लाई पहले से ही प्रोवाइड कर चुका हूँ, तो उसकी भी टेंशन नहीं लेना चाहिए आपको, नोट्स की भी। ठीक है, तो देखिए जैसे ये जो क्रेंज एनाटॉमी इसमें होता क्या है, इन्होंने इसमें कुछ प्लांट के अंदर एनाटॉमी में क्या डिफरेंस आया उनकी लीफ में, वैस्कुलर बंडल तो बिल्कुल सेंटर में है, ठीक है, ये जो वैस्कुलर बंडल जाइलम फ्लोएम जो होता है ये बिल्कुल सेंटर में है। अब इसके चारों तरफ जो सेल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, जो घिरे हुए ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रही होगी, इसे हम बोलते हैं बंडल सिथ सेल, क्योंकि ये बंडल को कवर करती है एक सिथ की तरह, तो इसलिए इसे हम बोलते हैं बंडल सिथ सेल। और इसके चारों तरफ जो कवरिंग होती है वो होती है मेसोफिल सेल्स की। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड स्टोमेटा के द्वारा एंटर करेगा तो ये डायरेक्टली पहुंचता है बंडल सिथ सेल में, जहां पर ऑक्सीजन का पहुंचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। यहां पर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बहुत ही कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड यहां पर पहुंचता रहता है और धीरे-धीरे यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी। तो ये बहुत ही सिंपल सी एक लॉजिक बात है कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा और यहीं पर प्रेजेंट होता है रुबिस्को एंजाइम, तो ये रुबिस्को एंजाइम अब यहाँ पर ऑक्सीजन को बाइंड करेगा या कार्बन डाइऑक्साइड को। आपसे क्वेश्चन है कि रुबिस्को एंजाइम भी यहाँ पर प्रेजेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट है और ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बहुत ही कम है। तो इस कंडीशन में मैंने आपको क्या बताया, जिसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी रुबिस्को एंजाइम उसी को बाइंड करेगा। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो रुबिस्को एंजाइम उसी को बाइंड करेगा और बाइंड करने के बाद हमारे जो वही सी थ्री साइकिल वाला, बस यहाँ पर कंडीशन क्या हो गई कि फोटो रेस्पिरेशन बिल्कुल भी नहीं हो सकता, इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हैं, ठीक है, वन परसेंट से भी कम। तो इसलिए यहाँ पर डेफिनेटली सी थ्री साइकिल ही रन करेगी। अब सी थ्री साइकिल रन करेगी तो हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, यानी आई मीन ग्लूकोज जो होता है वो बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होगा और हमारा जो एसिमिलेटरी पावर है वो भी हमारा ख़त्म नहीं होगा, ठीक है, गलत जगह यूज़ नहीं होगा। तो इस तरह से एनाटॉमी यहाँ पर डेवलप हो जाती है, जिसे हम बोलते हैं क्रेंज एनाटॉमी। तो अब हम यहाँ पर जो ग्राफ लेंगे उसमें दो तरह की सेल्स होगी, एक तो मेसोफिल सेल्स और एक बंडल सीथ सेल, ठीक है। इन्होंने बस यहाँ पर ये होता है कि इन्होंने जगह बदल दी ताकि कार्बन डाइऑक्साइड का जो है वो अलग यूज़ हो सके, अलग जगह यूज़ हो सके और फिर उसका जो दोबारा से जो रीजनरेशन है आर यू बी पी का वो अलग जगह हो सके। तो इसलिए थोड़ी सी उन्होंने जगह बदल करके अपनी एनाटॉमी में डिफरेंस किया ताकि हम फोटो रेस्पिरेशन से बच सकें। तो आप इसे भी नोट डाउन कर सकते हैं, every photosynthetic, every photosynthetic plant follow Calvin cycle, यानी ज़्यादातर जो फोटो, जो, जो प्लांट्स होते हैं वो केल्विन साइकिल को ही फॉलो करते हैं, उनमें केल्विन साइकिल ही होता है, C three cycle. But in some plants there is a primary stage of the Calvin cycle, इसे हम बोलते हैं सी फोर पाथवे। यानी कुछ प्लांट के अंदर केल्विन साइकिल से पहले एक स्टेज आती है जिसे हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद plant in tropical desert commonly follow the C four pathway. ऐसे प्लांट जो कि ट्रॉपिकल रीजन में रहते हैं, डेजर्ट में रहते हैं, तो वो जो है सी फोर पाथवे को फॉलो करते हैं। Here a four carbon compound called oxaloacetic acid, O A A, oxaloacetic acid is the first product of carbon fixation. इसमें क्या होता है, ये जो सी फोर साइकिल है इसमें फर्स्ट जो कार-, कार्बन कंपाउंड बनता है वो फोर कार्बन कंपाउंड बनता है, इसीलिए हम इसे सी फोर साइकिल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि सी थ्री साइकिल में फर्स्ट जो कंपाउंड बनता है पीजीए, इसी के नाम से इसे रख दिया गया था सी थ्री साइकिल। अब इसमें जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनता है उसे हम बोलते हैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जो कि एक 4 कार्बन कंपाउंड है, तो इसलिए इसे हम सी फोर साइकिल बोलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सी फोर साइकिल को डायरेक्टली डायग्राम की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। अगर एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए सी फोर साइकिल के बारे में, तो इस डायग्राम की हेल्प से आप अपनी कॉपी में इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं और साथ में सी फोर साइकिल को एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो ऊपर वाला सर्कल आपको दिखाई दे रहा है ये मेसोफिल सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये जो नीचे वाला सर्कल आपको दिखाई दे रहा है ये बंडल सीथ सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है। और क्रेंज एनाटॉमी के अंदर जस्ट अभी हमने देखा था कि बंडल सीथ सेल जो होती है वो वेस्कुलर बंडल को सराउंड करके रखती हैं, और ये जो मेसोफिल सेल्स होती हैं ये बंडल सीथ सेल को सराउंड करके रखती हैं। अब ये जो बंडल सीथ सेल है इसकी जो मेन प्रॉपर्टी क्या है कि यहाँ पर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बहुत ही कम होती है और साथ में रुबिस्को एंजाइम भी इसमें प्रेजेंट रहता है। ये सी फोर प्लांट की बात हो रही है। तो अभी यहाँ पर अगर किसी तरह से जो इन्वायरमेंट में आने वाला कार्बन डाइऑक्साइड है अगर उसको सेफली हम बंडल सीथ सेल तक पहुंचा दे तो यहाँ पर रुबिस्को एंजाइम उसको पकड़ करके आर यू बी पी से बाइंड कर देगा। इससे हमारा नॉर्मल पीजीए कंपाउंड बनेगा, जो कि एक, एक तरीके से हमारी केल्विन साइकिल जो नॉर्मल रन करती है वो रन करेगी और साथ में शुगर भी बनेगा और दोबारा से रिजनरेट हो जाएगा आर यू बी पी। लेकिन सी फोर प्लांट के अंदर क्या होता है, सी फोर प्लांट के अंदर यही हमें देखना होता है कि कैसे carbon dioxide safely bundle sheath cell तक पहुंचाया जाता है, ठीक है, ताकि फोटो रेस्पिरेशन से बचा जाए। और ऐसा मोनोकोटिलिडन प्लांट के अंदर लाइक शुगर केन के अंदर हम, हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। उसी के अंदर एक क्रेंज एनाटॉमी डेवलप होती है, एक नया मॉडिफिकेशन होता है। तो चलिए देखते हैं। अब आप अपने माइंड को अच्छी तरह से रिफ्रेश करके दोबारा से फोकस कीजिए इस डायग्राम पर। इन्वायरमेंट से सपोज कोई मोनोकोटिलिडन प्लांट है जिसके अंदर क्रेंज एनाटॉमी डेवलप हुई, तो उसमें क्या होगा, इन्वायरमेंट से आने वाला जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सबसे पहले एंटर करेगा मीजोफिल सेल्स के अंदर। मीजोफिल सेल्स के अंदर एक एंजाइम होता है जिसका नाम है PEP carboxylase enzyme. PEP carboxylase enzyme जो होता है ये पीईपी फोस्फोइनोल पायरुवेट को कार्बन डाइऑक्साइड के पकड़ करके साथ में बाइंड कर देता है, ठीक है। ये जो पेप होता है ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाइंड करके एक, एक यहाँ पर फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बनाता है जिसका नाम है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है, या ऑक्सैलो एसिटेट भी बोल सकते हैं। अब ये जो पेप कार्बोक्सिलेज एंजाइम है इसका क्या फंक्शन रहा, इसने क्या किया, इसने कार्बन डाइऑक्साइड को फोस्फोइनोल पायरुवेट से बाइंड कर दिया। अब इसका काम खत्म। अब जो फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बना वो फोर कार्बन कंपाउंड बना, इसीलिए इस साइकिल को हम सी फोर साइकिल के नाम से जानते हैं। सी थ्री साइकिल के अंदर हमने क्या देखा था, फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड जो बना था वो थ्री कार्बन वाला था, इसलिए उसे हम सी थ्री साइकिल के नाम से जानते हैं, और यहाँ पर फोर कार्बन वाला है इसलिए हम इसे सी फोर साइकिल के नाम से जानते हैं। अब ये जो ऑक्सैलो एसिटेट, एसिटिक एसिड या ऑक्सैलो एसिटेट जो है इसका होता है रिडक्शन।
रिडक्शन के प्रोसेस में क्या होता है, हाइड्रोजन का एडिशन होता है। तो हाइड्रोजन कहाँ से मिलेगा, वो मिलेगा हमें रिड्यूस कोएंजाइम NADPH H plus से मिलेगा, ठीक है। ये जो है अपना H plus जो होता है इसको डोनेट कर देगा, जिससे कन्वर्ट हो जाएगा मैलेट में। ऑक्सैलो एसिटेट जो होता है वो मैलेट में कन्वर्ट हो जाएगा और ये जो अपना हाइड्रोजन दे करके NADP plus में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब ये जो मैलेट है ये मीसोफिल सेल से एंटर करेगा बंडल सीथ सेल के अंदर, और ये बंडल सीथ सेल के अंदर एंटर करते ही ये ब्रेकडाउन हो जाता है, टूट जाता है। टूटने के बाद ये दो कंपाउंड बनाता है, ठीक है, दो मॉलिक्यूल बनाता है। एक तो पायरुवेट का मॉलिक्यूल बनाएगा जो कि थ्री कार्बन कंपाउंड है, और एक कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, ठीक है। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है जो कि सेफली यहाँ तक पहुंचा दिया गया है, और यही C4 साइकिल का जो मेन ऑब्जेक्ट है वो यही है। जो क्रेंज एनाटॉमी डेवलप की गई प्लांट के अंदर, वो क्यों की गई, ताकि हम सेफली कार्बन डाइऑक्साइड को बंडल सीथ सेल में पहुंचा दें, ताकि हमारी नॉर्मल केल्विन साइकिल रन करे, फोटो रेस्पिरेशन वाली साइकिल रन ना करे। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैलेट जो टूटा, ब्रेकडाउन हुआ तो ये पायरुवेट में चेंज हुआ। ये जो पायरुवेट होता है ये दोबारा से PEP phosphoenol pyruvate को दोबारा से रीजनरेट कर देगा। रीजनरेट कैसे होगा, एटीपी की हेल्प से। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होता है इस पायरुवेट को अपना एक फॉस्फेट ग्रुप देगा, जिससे कि ये फॉस्फोइनोल पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमारा जो safely carbon dioxide bundle sheath cell में पहुंचा दिया गया है, तो आप इसको किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, आपके पास दो तरीका है। अगर आप बहुत ही ईजी वे में इसको रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो डायरेक्टली इस तरह से आप इस कार्बन डाइऑक्साइड की यहाँ पर एक गोला बना लीजिए इस तरह से, और बीच में लिख दिए केल्विन साइकिल, यानी कि अब यहाँ पर नॉर्मल केल्विन साइकिल रन करेगी। जो जो प्रोसेस केल्विन साइकिल में होता है वही प्रोसेस यहाँ पर होगा। दूसरा, आप केल्विन साइकिल को थोड़ा अच्छे से रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं इस तरह से, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड अब यहाँ पर आ गया। अब रुबिस्को का नेचर क्या है, रुबिस्को डुअल नेचर का होता है। अगर इसे ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हुई तो ये ऑक्सीजन को बाइंड करेगा आरयूबीपी के साथ, और अगर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा हुई तो ये आरयूबीपी को उसके साथ बाइंड कर देगा। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड जब पहुंचा दिया गया तो ये आरयूबीपी के साथ बाइंड करेगा। बाइंड करने के बाद फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड पीजीए बनाएगा। तो इसमें हमने क्या देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड का दो बार कार्बोक्सिलेशन होता है, दो बार फिक्सेशन होता है, ठीक है। तो नॉर्मल हमारी वही जो C3 साइकिल है वो रन करती है, इससे हमारा शुगर बनता है। यहाँ पर ट्रायोस फास्फेट जब इसका रिडक्शन होगा पीजीए का, जिसमें हमने देखा था रिड्यूस कोएंजाइम और एटीपी भी यूज होता है, तब जाकर जब इसका रिडक्शन होगा तो ये बनाएगा थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ट्रायोस फॉस्फेट बनाता है। अब ये क्या होगा, ये ब्रेकडाउन हो जाएगा, ये दोबारा एक तो ये दोबारा से जो है एक तरीके से आरयूबीपी को रिजनरेट करेगा और दूसरा ये शुगर बना लेगा। तो इस तरह से शुगर का एक मॉलिक्यूल बनाने के लिए कितने कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत थी, ये मैंने आपको C3 साइकिल में बता दिया था कि हमें कम से कम छः कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल लेने होंगे। तो यहाँ पर यदि एक है तो इस तरह के हमें छः टर्न, छः साइकिल इस तरह से हमें लेने पड़ेंगे, तब जाकर के हमारे पास शुगर का एक मॉलिक्यूल बनेगा। और अगर आप दिखाना चाहते हैं कि एक मॉलिक्यूल यहाँ पर बन चुका है शुगर का, तब आपको सिक्स वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के 6 मॉलिक्यूल लेने होंगे, ठीक है। तो आई होप आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। तो क्रेन जो, जो C4 cycle है उसमें बस इतना ही होता है। आई मीन केल्विन साइकिल तो रन करती है, जो ऊपर वाला स्टेप है उसमें आपने देख ही लिया है कि उसका काम क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड को सेफली बंडल सीथ सेल में पहुंचा देना, ठीक है। तो नोट डाउन कीजिए एक बार फिर से, यहाँ पर थ्योरी को भी नोट डाउन कर सकते हैं आप। C4 plant are adapted to overcome photorespiration and deliver carbon dioxide directly to the enzyme rubisco. ये जो C4 plant होते हैं ये फोटो रेस्पिरेशन को ओवरकम करने की कोशिश करते हैं और ये का-, क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को डायरेक्टली रुबिस्को एंजाइम के पास भेज देते हैं, I mean bundle sheath cell के अंदर जहां पर रुबिस्को एंजाइम प्रेजेंट रहता है। तो इनिशियल फिक्सेशन, इनिशियल फिक्सेशन में होता क्या है, carbon dioxide is first fixed into mesophyll cells. सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो मेसोफिल सेल्स के अंदर फिक्स हो जाता है। किसके साथ, फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड के साथ। ये जो है फॉस्फोइनोल पायरुवेट के साथ जो है ये ऐस-, यहाँ पर रिएक्शन करेगा और तब जाकर बनाएगा फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड ऑक्सैलो एसीटेट। तो वो सब मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। और नोट्स मैंने Bio Book Tag एप्लीकेशन, आप चाहें तो प्ले स्टोर पर जाएंगे, लिखेंगे Bio Book Tag, वहाँ पर एक एप्लीकेशन आ जाएगी, उसको डाउनलोड कर लेना है। वहाँ पर फ्री नोट्स मैंने प्रोवाइड किए हैं और यूट्यूब की वीडियोज़ भी आप वहाँ पर बिना एड्स के देख सकेंगे। बहुत ही कम एड्स आपको दिखाई देंगे, बीच में एड्स नहीं आएंगे। और साथ में पीडीएफ के फॉर्म में पूरा नोट्स भी है Photosynthesis का, तो आप उसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा मैं डिफ्रेंसिएशन बताना चाहूँगा, क्योंकि एमसीक्यूज़ में ज़्यादातर डिफरेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाते हैं। C3 cycle और C4 cycle में थोड़ा सा डिफ्रेंसिएशन देखना होगा। फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड जो C3 cycle में बनता है वो होता है पीजीए, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। वहीं पर अगर आप C4 cycle के अंदर देखेंगे तो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है। ये, ये 4 कार्बन कंपाउंड है, ये 3 कार्बन कंपाउंड है, इसलिए इसे हम C4 cycle बोलते हैं, इसीलिए इसे हम C3 cycle बोलते हैं इधर वाले को। C3, ये C3 plant में होता है, ये C4 plant में होता है। सिंपली कार्बन डाइऑक्साइड का C3 cycle के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का जो फर्स्ट एक्सेप्टर होता है वो होता है आरयूबीपी। जबकि आप C4 cycle के अंदर देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड का फर्स्ट एक्सेप्टर कौन होता है? फर्स्ट एक्सेप्टर होता है फॉस्फोइनोल पायरुवेट, ठीक है। और एंजाइम इनके बीच काम करता है, दोनों के अंदर अलग-अलग टाइप का एंजाइम काम करता है। कार्बोक्सिलेज एंजाइम, अब ये जो कार्बोक्सिलेज एंजाइम होता है इसमें दो तरह के होते हैं। जो C4 cycle है उसमें दो तरह के कार्बोक्सिलेज एंजाइम होते हैं, पेप कार्बोक्सिलेज और रुबिस्को। जबकि आप C4 cycle के अंदर देखें तो इसमें सिर्फ रुबिस्को एंजाइम होता है। नहीं, यहाँ पर छोटा सा एक मिस्टेक हुआ है। यहाँ पर ये जो आपको दिखाई दे रहा है पेप कार्बोक्सिलेज और रुबिस्को, ये C4 cycle के अंदर देखने को मिलता है, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा है। तो रुबिस्को ओनली, ओनली पार्टिसिपेट करता है C3 cycle के अंदर, ठीक है। जबकि आप C4 cycle के अंदर देखें तो उसमें रुबिस्को भी और पेप कार्बोक्सिलेज भी काम करता है। तो इसको थोड़ा सा आप इसको इधर कर दीजिए और इसको इधर कर दीजिए, तो आपको मेन डिफरेंस समझ में आ जाएगा। तो ये था दोस्तों C4 cycle, ठीक है। इसे हम Hatch slack pathway के नाम से जानते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया हो।
और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए। और यदि आप चाहते हैं कि आपके पास कोई टॉपिक है और उससे रिलेटेड आप वीडियोस चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स में भी बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।